सारे शिकवे गिले भुला के कहो। देखिए बच्चों, यहाँ पर आपको दो समीकरण दिए गए हैं। पहला समीकरण है तीन एक्स ऋण पाँच वाई ऋण चार बराबर जीरो और दूसरा समीकरण है नौ एक्स बराबर दो एक्स धन सात। इन दोनों समीकरणों को आपको विलोपन विधि से भी हल करना है और दूसरा प्रतिस्थापन विधि से भी हल करना है। बहुत आसान सवाल है ये। कक्षा दसवीं गणित की प्रश्नावली तीन दशमलव चार का ये पहले का तीसरा यहाँ पर क्वेश्चन है। इसको दोनों मेथड से हमको हल करना है। इसको हम अब भी हल करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर डालूंगा मैं हल। सबसे पहले इसको मैं विलोपन विधि से हल करूंगा। कौन सी विधि से हल करूंगा? विलोपन विधि से। विलोपन विधि से इसको हम हल करेंगे। तो देखिए बच्चों, विलोपन विधि से हल कैसे करेंगे। यहाँ पर हम लिखेंगे दिया है, यहाँ पर लिखेंगे हम दिया है। क्या दिया है सवाल में? सवाल में आपको दो समीकरण दिए। पहला समीकरण क्या दिया है? पहला समीकरण दिया है तीन एक्स माइनस पाँच वाई माइनस फोर बराबर जीरो। ये आपको पहला समीकरण दिया है, है ना, ठीक। और दूसरा समीकरण आपको ये दिया है नौ एक्स बराबर दो एक्स धन सात। दूसरा समीकरण यहाँ पर आपको दिया है नौ एक्स बराबर दो एक्स धन सात। ये दोनों समीकरण यहाँ पर आपको दिए हैं। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल इन दोनों समीकरणों को यहाँ पर आपको इस तरह से उतार लेना है, कॉपी में आपको नोट कर लेना है। अब आपने इन दोनों समीकरणों को यहाँ पर उतार लिया, आपने नोट कर लिया। अब यहाँ पर एक काम और ये करना है कि देखिए यहाँ पर हमेशा विलोपन विधि से हल करते समय आपको करना क्या है, ये एक्स वाला पद है और ये बाय वाला पद है, तो एक्स वाला पद और बाय वाले पद को बराबर किस तरफ रखना है और संख्या को बराबर के उस तरफ आपको कर देना है। तो यहाँ पर देखिए इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पर तीन एक्स ऋण पाँच वाई, तीन एक्स ऋण पाँच वाई बराबर का हो गया बराबर, बराबर किस तरफ चार ऋण का है, उस तरफ जाएगा तो चार हो जाएगा आपका धन का। तीन एक्स ऋण पाँच वाई बराबर चार। इसको हम समीकरण एक नाम देंगे। हमेशा आपको यही कंडीशन करना है कि बराबर किस तरफ आपको एक्स और वाई वाले को रखना है और बराबर किस तरफ आपको संख्या वाला रखना है। अब इस समीकरण में भी ऐसी करेंगे, नौ एक्स का हो गया यहाँ पर आपका नौ एक्स बराबर किस तरफ दो एक्स धन का है, पक्षांतर करेंगे तो उस तरफ आकर के दो एक्स आपका ऋण का हो जाएगा बराबर सात का हो गया यहाँ पर आपका सात। इसको हम समीकरण दो नाम देंगे बच्चों, क्या नाम देंगे? समीकरण दो नाम देंगे। इसमें बराबर किस तरफ एक्स वाला और एक्स, एक्स वाला और यहाँ पर सॉरी बाय है ना, सवाल में यहाँ पर बाय है, ठीक है ना, ये दो बाय। यहाँ पर भी एक तरफ एक्स वाला और बाय वाला रख देंगे और एक तरफ यहाँ पर हम क्या रख देंगे, संख्या रख देंगे। आपको इसी पैटर्न पर यहाँ पर सवाल को जमाना है, मतलब कि बराबर किस तरफ एक्स और वाई वाला, बराबर किस तरफ एक्स वाई वाला और बराबर किस तरफ संख्या, बराबर किस तरफ संख्या। अब बारी आती है बच्चों यहाँ पर गुणांक बराबर करने की। विलोपन विधि में गुणांक बराबर करना पड़ता है। तो यहाँ पर एक्स का गुणांक तीन है और यहाँ पर एक्स का गुणांक नौ है।
यहाँ पर एक्स में तीन का मल्टीप्लाई हुआ है और यहाँ पर एक्स में नौ का मल्टीप्लाई हुआ है। तो ऊपर वाले का गुणा मतलब तीन का गुणा नीचे के समीकरण दो से कर देंगे और नीचे वाले का गुणा ऊपर वाले समीकरण से कर देंगे, मतलब नीचे वाला नौ का गुणा समीकरण एक से कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे तीन का गुणा तीन का गुणा समीकरण दो से करने पर और नौ का गुणा समीकरण एक से करने पर। यहाँ पर हम लिखेंगे तीन का गुणा समीकरण दो से करने पर। यहाँ लिखता हूँ मैं तीन का गुणा तीन का गुणा समीकरण दो से करने पर, तीन का गुणा समीकरण दो से, तीन का गुणा समीकरण दो से और नौ का गुणा समीकरण एक से करने पर तथा नौ का गुणा समीकरण एक से करने पर तथा नौ का गुणा तथा नौ का गुणा समीकरण एक से करने पर, समीकरण एक से करने पर। सिंपल आपको ऐसा मल्टीप्लाई करना है बस, उसके अलावा कुछ नहीं करना है। तीन का गुणा समीकरण दो से और नौ का गुणा समीकरण एक से करने पर। अब कर देते हैं, नीचे वाले नौ का गुणा हम समीकरण एक से कर रहे हैं, मतलब नौ का गुणा इससे भी होगा, नौ का इससे भी होगा और नौ का इससे भी होगा। तो नौ तिया हो गया यहाँ पर आपका सत्ताईस, एक्स का हो गया एक्स, माइनस का माइनस, नौ पना हो गया यहाँ पर आपका पैंतालीस, वाई का हो गया वाई बराबर, और नौ चौक हो गया यहाँ पर आपका छत्तीस। इसको समीकरण तीन नाम देंगे बच्चों। अब नौ का गुणा हमने ऊपर कर दिए, नौ सत्ताईस, नौ पना पैंतालीस, नौ चौक छत्तीस, ये जम गया। अब ऊपर वाला तीन का मल्टीप्लाई नीचे समीकरण दो से करेंगे, मतलब तीन का गुणा नौ से भी होगा, तीन का गुणा दो से भी होगा और तीन का गुणा सात से भी होगा। तो नौ तिया ये हो गया यहाँ पर आपको सत्ताईस एक्स माइनस का माइनस तीन दूनी छः वाई बराबर का हो गया बराबर, और तीन साते ये हो गया आपका इक्कीस। इसको आपको समीकरण चार नाम देना। इसको मैंने क्या नाम दे दिया बच्चों, इसको मैंने यहाँ पर समीकरण चार नाम दे दिया। अब यहाँ पर आपको सिंपल सा एक लॉजिक यहाँ पर जे बैठता है, मेरा मार्कर की थोड़ी इंक थोड़ी कम हो गई है, शायद आप लोग को दिखता ना हो, इसको और भर देता हूँ हाँ। अब देखिए यहाँ पर एक जी संख्या भी धन वाली है और ये संख्या भी यहाँ पर कौन सी वाली है बच्चों, धन वाली है। इसके सामने भी धन है और उसके सामने भी यहाँ पर क्या है, धन है। तो दोनों संख्या यहाँ पर आपकी धन धन वाली है। तो जब यहाँ पर इसके सामने का, अब देखिए गुणांक बराबर हो गया, यहाँ पर भी एक गुणांक सत्ताईस हो गया और यहाँ पर भी एक गुणांक कितना हो गया बच्चों, सत्ताईस हो गया। अब करना कुछ नहीं है, जब यहाँ पर गुणांक बराबर हो गए, जब यहाँ पर क्या बराबर हो गए आप लोग के गुणांक बराबर हो गए। दोस्तों अरे कोट वगैरह में को जमता नहीं है, क्या कि मैं इसको मज़ा नहीं आता पढ़ाने में।
तो फेंक देता हूँ अपन ऐसे ही मस्त मोला आदमी है, ठीक है ना। देखिए अब यहाँ पर आप देखिए, अब इसके सामने यहाँ पर धन, इसके सामने भी धन है। जब यहाँ पर चिन्ह समान होते हैं, अब विलोपन का मतलब होता है विलुप्त करना। अगर मैं सत्ताईस एक्स में से सत्ताईस एक्स को घटा दूंगा तो एक्स यहाँ पर क्या हो जाएगा, विलुप्त हो जाएगा, मतलब विलोपित हो जाएगा, इसलिए इसको हम विलोपन विधि कहते हैं। तो हमको क्या करना पड़ेगा, हमारा समीकरण तीन में समीकरण चार को हम घटा देंगे। अगर मैं समीकरण तीन में से समीकरण चार को घटा दूंगा तो यहाँ से x का मान विलुप्त हो जाएगा। चलिए देखते हैं कैसा होता है समीकरण तीन माइनस समीकरण चार से। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे समीकरण तीन माइनस चार से। समीकरण तीन क्या है आपका, समीकरण तीन आपका जे है सत्ताईस एक्स ऋण पैंतालीस बाय बराबर छत्तीस। यहाँ पर आपका सत्ताईस एक्स माइनस पैंतालीस बाय बराबर छत्तीस, ये समीकरण तीन हो गया। और समीकरण चार आपका है सत्ताईस एक्स ऋण छः वाई बराबर इक्कीस, ये यहाँ पर आपका है सत्ताईस एक्स ऋण छः वाई बराबर इक्कीस, सत्ताईस एक्स ऋण छः वाई बराबर इक्कीस। अब घटाना सिंपल, घटाने पर चिन्ह पलट जाते, धन वाला हो जाएगा ऋण का, ऋण वाला हो जाएगा धन का, और धन वाला हो जाएगा आपका ऋण का। सत्ताईस एक्स धन का, सत्ताईस एक्स ऋण का, धन वाले से ऋण वाला कट गया और कट के हो गया आपका जीरो। पैंतालीस बार ऋण का, छः बार धन का। जब एक संख्या ऋण वाली होती है और एक संख्या धन वाली होती है तो बड़ी संख्या में छोटी संख्या घटा देते हैं। तो पैंतालीस बाय में से छः बाय घटा देंगे, पैंतालीस में से छः गए, पैंतालीस में छः गए बच्चों उनचालीस बाय, पैंतालीस में छः का उनचालीस बाय। बड़ी संख्या पैंतालीस है, पैंतालीस के सामने ऋण लगाए, इसके सामने भी यहाँ पर ऋण लगा देंगे बराबर। छत्तीस में से इक्कीस माइनस करना, छः में से एक गए पाँच और तीन में से दो गए एक। अब बाय का मान निकाल लेंगे, वाई का हो गया वाई बराबर पंद्रह का हो गया पंद्रह, बराबर किस तरफ माइनस उनचालीस बाई गुणे में पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस से यहाँ पर आ गया और उनचालीस से आ गया यहाँ पर आपका इसका बटे में, तो बाय का मान आ गया यहाँ पर आपका पंद्रह बटे उनचालीस। बुक में हम एक बार फिर चेक कर लेंगे, आप लोग भी चेक किया करो हर सवाल करने के बाद, ठीक। चेक करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है ना, सही है आपका। इसको आपको काटना बस पड़ेगा, थोड़ा सा काट लेंगे इसको हम। देखिए y का हो गया y बराबर माइनस का माइनस तीन पाँच पंद्रह बटे तीन एक कम तीन और तीन तिया नौ, मतलब माइनस पाँच बटे तेरह आपका y का मान निकल करके आ गया। तीन एक कम तीन, तीन तिया नौ और तीन पाँच हो गया आपका पंद्रह, ठीक है ना। Y का मान ऋण पाँच बटे तेरह निकल करके आ गया। अब हमको यहाँ पर किसका मान निकालना है, हमको x का मान भी निकालना है। तो y के मान को हम समीकरण एक में रख देंगे, y के मान को कहाँ रख देंगे, समीकरण एक में रख देंगे, तो x का मान निकल करके आ जाएगा। Y का मान समीकरण एक में रखने पर, y का मान समीकरण एक में रखने पर यहाँ पर हम क्या लिखेंगे बच्चों, यहाँ पर हम लिखेंगे y का मान Y का मान समीकरण एक, समीकरण एक में रखने पर। अब y का मान हम समीकरण एक में रख देंगे। अगर हम y का मान समीकरण एक में रख देते हैं तो यहाँ पर हमारा आंसर निकल कर के आ जाएगा। Y का मान कहाँ रख देंगे, समीकरण एक में रख देंगे। तो चलिए समीकरण एक को पहले हम जिसे के वैसे उतार लेंगे। समीकरण एक क्या है, समीकरण एक आपका है तीन एक्स ऋण पाँच वाई बराबर चार। यहाँ पर आपका है तीन एक्स ऋण पाँच वाई बराबर चार, ये हो गया आपका समीकरण एक। इसको यहाँ पर हमने सबसे पहले जिसे का वैसे यहाँ पर हमने इसको उतार लिए। अब इसको उतारने के बाद अब y का मान रख देंगे। तीन एक्स का हो गया यहाँ पर आपका तीन एक्स, तीन एक्स का हो गया आपका तीन एक्स माइनस का माइनस पाँच का हो गया पाँच। ये बाय लिखा है, y का मान कितना है, y का मान है ऋण पाँच बटे तेरह। तो y का मान रख देंगे बच्चों यहाँ पर हम कितना ऋण पाँच बटे तेरह बराबर का हो गया बराबर, और चार का हो गया यहाँ पर आपका चार। तीन एक्स का हो गया तीन एक्स माइनस का माइनस पाँच का हो गया पाँच, वाई, वाई का मान कितना, वाई का मान ऋण पाँच बटे तेरह, तो वाई का मान रख दिए ऋण पाँच बटे तेरह। अब इसके बाद तीन एक्स का हो जाएगा बच्चों यहाँ पर आपका तीन एक्स माइनस का माइनस ऋण गुणित ऋण, ऋण यहाँ पर भी ऋण यहाँ पर ऋण गुणित ऋण हो जाएगा आपका धन, और पाँच गुणा पाँच पचम पच्चीस बटे में तेरह का हो गया यहाँ पर बटे का तेरह बराबर चार का हो गया आपका यहाँ पर कितना चार। इसके बाद अब देखिए तीन एक्स का हो गया यहाँ पर ऐसा आपका तीन एक्स बराबर का हो गया बराबर चार का हो गया चार बराबर किस तरह पच्चीस बटे तेरह धन का है, उसको उस तरफ पहुँचाएंगे तो पच्चीस बटे तेरह हो जाएगा आपका ऋण का। इसके बटे में कुछ नहीं, यहाँ पर हम क्या मान लेंगे एक मान लेंगे। तीन एक्स का हो गया यहाँ पर आपका तीन एक्स बराबर इसके बटे में तेरह और इसके बटे में एक, तेरह और एक का लघुत्तम लेंगे यहाँ पर हम, तेरह और एक का लघुत्तम लेंगे, तेरह और एक का लघुत्तम लेंगे तो यहाँ पर हो गया आपका तेरह। अब इसका मल्टीप्लाई इधर और इसका मल्टीप्लाई इधर, तो तेरह गुणित चार, तेरह चौ तेरह कम तेरह, तेरह छब्बीस, तेरह चालीस, तेरह चौ बावन, तेरह चौ हो जाएगा यहाँ पर आपका बावन माइनस का माइनस एक का गुणा पच्चीस से कर दो, पच्चीस से कम हो जाएगा आपका पच्चीस। ठीक, अब इसके बाद बराबर किस तरफ तीन एक्स के गुणे में है, पक्षांतर करेंगे तो तीन बटे में चला जाएगा, तो एक्स का हो गया यहाँ पर आपका एक्स बराबर बावन का हो गया आपका बावन। अब इसको घटा दो, बावन में से पच्चीस घटाओ तो दो में से पाँच घटाओ नहीं आएगा, तो बारह में से पाँच गए सात बचा, चार में से दो गए दो बचे, सत्ताईस बटे तेरह का हो गया यहाँ पर आपका तेरह बराबर किस तरफ तीन गुणे में इस तरफ लाएंगे तो तीन यहाँ पर कहाँ में जाएगा बटे में आ गया, काट दो, तीन एक कम तीन और तीन नौ सत्ताईस, तो ऊपर बचा यहाँ पर आपका नौ और बटे में नीचे बचा यहाँ पर आपका तेरह, तो x बराबर आ गया आपका नौ बटे तेरह। x का मान कितना आ गया यहाँ पर आपका नौ बटे तेरह निकल करके आ गया, x का मान नौ बटे तेरह निकल करके आ गया। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका x बराबर नौ बटे तेरह कोमा बाय बराबर, बाय का मान आ गया ऋण पाँच बटे तेरह, बाय का मान आ गया ऋण पाँच बटे तेरह, और यही हो गया यहाँ पर आपका आंसर। बाय का मान आ गया ऋण पाँच बटे तेरह, और यही हो गया यहाँ पर आपका आंसर। यहाँ पर आपका आंसर निकल करके आ गया बच्चों, ठीक है, ये आपका क्या निकल करके आ गया आंसर। एक्स का मान ये निकल के आ गया, बाय का मान आपका ये निकल करके आ गया। लेकिन ये हमने किस विधि से निकाल करके लाए, इसको हमने निकाल करके लाए बच्चों, इसको हमने निकाल करके लाए हैं विलोपन विधि से। अब इसी सवाल को हमको प्रतिस्थापन विधि से भी हल करना है। देखिए अगर एग्जाम में आपको पूछेगा कि अगर एग्जाम में उसने दे दिया कोई भी दो समीकरण दे दिया और बोला कि हल करो, तो आप मन चाहे विधि लगा सकते हो, आप प्रतिस्थापन से भी हल कर सकते हो, आप विलोपन से भी कर सकते हो, और आप वज्र गुणनखंड विधि से भी हल कर सकते हो। वज्र गुणनखंड विधि मैं आप लोग को आगे पढ़ाऊंगा अगली प्रश्नावली में, है ना। तो आप तीनों विधि में से किसी भी विधि से हल कर सकते हो। लेकिन अगर सवाल ने बोला कि इन दोनों समीकरण को प्रतिस्थापन से ही हल करो, तो फिर आपको प्रतिस्थापन से हल करना पड़ेगा। सवाल ने बोला कि इन दोनों समीकरण को विलोपन से हल करो, तो फिर आपको विलोपन से हल करना पड़ेगा। अगर कंडीशन जो सवाल जो बोलेगा आपको उसी प्रकार से करना है, ठीक है। तो यहाँ पर सवाल ने बोला कि इसको विलोपन से भी हल करना है और उसको प्रतिस्थापन से भी करना है। तो विलोपन से मैंने आपको करके दिखा दिया, प्रतिस्थापन से आप लोग को करके दिखाऊंगा। अब चलिए हम प्रतिस्थापन विधि के माध्यम से सवाल को हल करेंगे और देखते हैं प्रतिस्थापन विधि कैसी काम करती है ना। जिन बच्चों को प्रतिस्थापन विधि में डाउट है उन लोग के डाउट भी यहाँ पर हम पूरे क्लियर कर देंगे, है ना। तो प्रतिस्थापन विधि से के माध्यम से अब हम इस सवाल को हल करेंगे। तो चलिए प्रतिस्थापन विधि से हल करेंगे ना। तो यहाँ पर हम डाल देते हैं हेडिंग प्रतिस्थापन विधि, प्रतिस्थापन विधि। कौन सी विधि? प्रतिस्थापन विधि। इसमें भी यहाँ पर हम लिखेंगे दिया है समीकरण, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? दिया है समीकरण। कौन कौन समीकरण दिए? पहला समीकरण आपका दिया है तीन एक्स ऋण पाँच वाई ऋण चार बराबर जीरो, तीन एक्स ऋण पाँच वाई ऋण चार बराबर जीरो आपका पहला समीकरण दिया है, ठीक। इसको हम समीकरण एक नाम देंगे। दूसरा समीकरण आपका दिया है नौ एक्स बराबर दो वाई धन सात, दूसरा दिया है यहाँ पर आपका नौ एक्स बराबर दो वाई धन सात, इसको हम समीकरण दो नाम देंगे बच्चों। पहला समीकरण आपका तीन एक्स ऋण पाँच वाई ऋण चार बराबर जीरो, दूसरा समीकरण आपका नौ एक्स बराबर दो वाई धन सात, ये हो गया यहाँ पर आपका दूसरा समीकरण। क्लियर है? अब समीकरण एक या समीकरण दो में से आपको अब प्रतिस्थापन विधि में हम मान प्रतिस्थापित करते, तो समीकरण एक या समीकरण दो में से कोई भी एक समीकरण ले लो। तो यहाँ पर मैं समीकरण दो को ले लेता हूँ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बच्चों समीकरण दो से, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे समीकरण दो से।
समीकरण दो से, ठीक, समीकरण दो क्या कह रहा है आपका, समीकरण दो आपका कह रहा है नौ एक्स बराबर दो वाई धन सात। तो यहाँ पर समीकरण दो आपका है नौ एक्स बराबर दो वाई धन सात। समीकरण दो आपका है नौ एक्स बराबर दो वाई धन सात, इसको मैंने उतार लिया। अब यहाँ से हम एक्स का मान निकालेंगे। एक्स का हो गया एक्स बराबर दो वाई धन सात का हो जाएगा यहाँ पर आपको दो वाई धन सात बराबर किस तरफ नौ एक्स के गुणे में है, पक्षांतर कर देंगे तो नौ आपका बटे में जाएगा। और इसको हम समीकरण तीन नाम देंगे बच्चों, इसको हम क्या नाम देंगे, समीकरण तीन नाम देंगे। अब समीकरण दो से हमने x का मान निकाल लिए, समीकरण दो से हमने किसका मान निकाल लिया, x का मान निकाल लिया। अब x के मान को समीकरण एक में रख देंगे। समीकरण दो से हमने x का मान निकाला, अब x के मान को समीकरण एक में रख देंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे x का मान, x का मान समीकरण एक में रखने पर, x का मान कहाँ रखने पर, x का मान समीकरण एक में रखने पर। ये जो x है बच्चों, x का मान हम रख देंगे कहाँ पर, समीकरण एक में रख देंगे। समीकरण एक क्या कह रहा है, समीकरण एक है आपका तीन एक्स ऋण पाँच बाय ऋण चार बराबर जीरो। यहाँ पर लिख दूंगा मैं तीन एक्स ऋण पाँच वाई ऋण चार बराबर जीरो, रख दो मान। तीन का हो गया आपका तीन, ये x लिखा है, x का मान कितना है, x का मान है दो वाई धन सात बटे नौ, x का मान है दो वाई धन सात बटा नौ, x का मान है दो वाई धन सात बटा नौ, x का मान रख देंगे दो वाई धन सात बटा नौ, कोष्टक कर दी बंद। माइनस पाँच वाई का हो गया आपको माइनस पाँच वाई, माइनस फोर का हो गया माइनस फोर बराबर जीरो का हो गया बराबर जीरो। सिंपल आपको इतना बस करना है, ठीक। अब तीन का मल्टीप्लाई इससे भी होगा और तीन का मल्टीप्लाई इससे भी होगा। तीन का मल्टीप्लाई इससे कर देंगे तो तीन दूनी छः वाई, यहाँ पर हो जाएगा आपका कितना, छः वाई हो जाएगा। इसके बाद धन का हो जाएगा यहाँ पर आपका धन। अब तीन का मल्टीप्लाई सात से कर देंगे तो तीन सात हो जाएगा यहाँ पर आपका इक्कीस, तीन सात हो गया यहाँ पर आपका इक्कीस और बटे में नौ का हो जाएगा बच्चों यहाँ पर आपका क्या, नौ हो जाएगा। इसके बाद माइनस पाँच वाई माइनस चार बराबर जीरो, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका माइनस पाँच वाई माइनस चार बराबर जीरो। अब इसके बाद क्या करना है बच्चों, इसके बटे में कुछ नहीं है तो यहाँ पर हम एक मान लेंगे, इसके बटे में कुछ नहीं, यहाँ पर हम एक मान लेंगे। अब नौ एक और एक का लघुत्तम लेंगे यहाँ पर हम तो नौ ही आएगा, ठीक। अब नौ एक और एक का लघुत्तम लेंगे तो नौ आएगा। अब नौ में नौ का भाग दो, कितने बार जाएगा, नौ में नौ का भाग देंगे तो नौ एक कम नौ, एक बार गया। नौ में नौ का भाग दो, नौ में नौ का भाग दिए तो एक बार गया, नौ एक कम नौ, उस एक का मल्टीप्लाई ऊपर वाले पूरे कोष्टक से कर देंगे तो एक का मल्टीप्लाई कर देंगे, नौ में नौ का भाग दिए एक बार गया, नौ एक कम नौ, एक का मल्टीप्लाई ऊपर इस, इस, इस इसके ऊपर वाली संख्या से कर देंगे, ऊपर छः वाई धन इक्कीस, ऊपर है आपका छः वाई धन इक्कीस, ऋण का हो गया ऋण। अब नौ में एक का भाग दो, एक का पहाड़ा ऐसा पढ़ो कि नौ से आगे ना बढ़े, तो एक नौ में नौ, भाग कितने बार गया, नौ बार गया।
एक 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 कम एक, एक दूनी दो, एक तीन तीन, एक नौ में नौ, नौ बार भाग गया, नौ बार भाग गए तो नौ का मल्टीप्लाई इससे कर देंगे, नौ का मल्टीप्लाई कर देंगे पाँच वाई से, नौ का मल्टीप्लाई कर दिए पाँच वाई से, माइनस का हो गया माइनस। अब एक का पहाड़ा ऐसा पढ़ो कि नौ से आगे ना बढ़े, तो एक नौ में नौ, नौ बार भाग गया, फिर नौ का मल्टीप्लाई चार से कर दो तो नौ चौक हो जाएगा यहाँ पर आपका छत्तीस, बराबर जीरो का हो गया यहाँ पर आपका बराबर जीरो, नौ चौक हो गया यहाँ पर आपका छत्तीस और बराबर जीरो हो जाएगा यहाँ पर आपका बराबर जीरो। इसके बाद अब एक का गुणा अंदर कर देंगे तो छः वाई धन इक्कीस का हो गया यहाँ पर आपका छः वाई धन इक्कीस, माइनस का हो गया माइनस नौ पना पैंतालीस, वाई का हो गया वाई, माइनस का माइनस छत्तीस का हो गया छत्तीस, बराबर किस तरफ नौ बटे में है, इसका पक्षांतर करेंगे तो उस तरफ जीरो के गुणे में चल जाएगा और जीरो में किसी का भी गुणा करो तो जीरो ही आता है, तो नौ शून्यम शून्य हो जाएगा, तो नौ उस तरफ जीरो के अंदर जा करके वो जीरो ही हो जाएगा, वो खत्म हो गया, तो बराबर का हो गया बराबर, नौ शून्यम हो गया यहाँ पर आपका शून्य। अब वाई वाला ये और वाई वाला ये, वाई वाई वाले को अलग हल कर लेंगे और संख्या संख्या को हम अलग हल कर लेंगे। तो छः वाई धन का है और पैंतालीस वाई ऋण का है, जब एक संख्या धन वाली एक संख्या ऋण वाली तो घट जाता है, तो पैंतालीस वाई में से छः वाई गया, कितना बचेगा यहाँ पर आपका उनचालीस वाई बचेगा, बड़ी संख्या ऋण की चिन्ह जाएगा आपका ऋण का, छत्तीस ऋण का है और इक्कीस धन का है तो घट जाएगा, छत्तीस में से इक्कीस घटा तो छः में से एक गए पाँच और तीन में से दो का यहाँ पर बचा एक, छत्तीस बड़ा है और इक्कीस छोटा है तो एक बड़ी संख्या के सामने ऋण का चिन्ह लगा है तो इसके सामने तो जाएगा ऋण का चिन्ह, बराबर जीरो का हो गया बराबर जीरो। अब माइनस उनचालीस वाई का हो गया यहाँ पर आपका माइनस उनचालीस वाई बराबर का बराबर, बराबर किस तरफ पंद्रह ऋण का है उस तरफ जाएगा तो पंद्रह आपका धन का हो जाएगा। अब वाई का हो गया वाई बराबर का बराबर, पंद्रह का हो गया पंद्रह, बराबर किस तरफ माइनस उनचालीस वाई के गुणे में है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस उनचालीस यहाँ पर बटे में आ जाएगा। अब इसको और आगे हल कर लेंगे तो तीना पाँच हो गया आपका पंद्रह, माइनस का हो गया यहाँ पर आपका माइनस और तीन एक कम तीन और तीन तिया नौ, तो वाई बराबर आ गया ऋण पाँच बटे तेरह। ठीक, हमने विलोपन विधि से भी करे थे तब भी हमारा वाई का मान ऋण पाँच बटे तेरह ही आया था। अब इस वाई के मान को हम समीकरण एक में रख देंगे तो आपका x का मान निकल करके आ जाएगा। ठीक, तो यहाँ पर हम लिखेंगे y का मान समीकरण एक में रखने पर, मैं यहाँ पर नीचे हल कर देता हूँ, y का मान समीकरण एक में रखने पर, Y का मान समीकरण एक में रखेंगे तब भी आपका आंसर आएगा और y का मान समीकरण दो में रखेंगे तब भी आपका आंसर आएगा। तो यहाँ पर एक काम करते हैं, y का मान समीकरण दो में रख देते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे y का मान समीकरण दो में रखने पर, यहाँ पर लिखेंगे हम क्या, y का मान, y का मान समीकरण दो में रखने पर, y का मान समीकरण दो में रखने पर, रखने पर Y का मान समीकरण दो में रखने पर, y का मान कहाँ रख देंगे, y का मान समीकरण दो में रख देंगे। समीकरण दो क्या है आपका, समीकरण दो आपका है नौ एक्स बराबर दो वाई धन सात, ये यहाँ पर आपका है नौ एक्स बराबर दो वाई धन सात, यहाँ पर मान रख देंगे समीकरण दो में। तो नौ एक्स का हो गया यहाँ पर आपका नौ एक्स बराबर का हो गया बराबर दो का हो गया दो, और यहाँ बाय लिखा है, वाई का मान कितना, वाई का मान है ऋण पाँच बटे तेरह, तो वाई का मान रख देंगे ऋण पाँच बटे तेरह, धन सात का हो गया धन का सात, नौ एक्स का हो गया आपका नौ एक्स बराबर ऋण का हो गया ऋण, दो पंचे दस बटे का हो गया बटे, और तेरह का हो गया यहाँ पर आपका तेरह, धन का हो गया धन, सात का हो गया यहाँ पर आपका सात, जिसके बटे में कुछ नहीं होता यहाँ पर हम एक मान लेते, कितना मान लेते हैं, एक मान लेते। अब इसके बाद जिसके बटे में कुछ नहीं होता यहाँ पर हम कितना मान लेते हैं बच्चों, एक मान लेते हैं। नौ एक्स का हो गया यहाँ पर आपका नौ एक्स बराबर तेरह और एक का लघुत्तम निकाल लेंगे तो यहाँ पर आपका जाएगा तेरह, तेरह एक का लघुत्तम निकाल लिया आपका आ गया तेरह। अब तेरह में तेरह का भाग दो, कितने बार जाएगा, एक बार जाएगा, तेरह एक कम तेरह, एक बार गया, एक का मल्टीप्लाई ऊपर वाले से कर दो तो माइनस दस एक कम हो गया आपका दस, धन का हो गया धन, तेरह में एक का भाग दो, एक का पहाड़ ऐसा पड़ो कि तेरह से आगे ना बढ़े, तो एक तेरह तेरह कितने बार गया, तेरह बारह भाग गया, तेरह का मल्टीप्लाई सात से कर दो तो तेरह सत्ते, तेरह सत्ते कितना होता है, तेरह सत्ते कितना होता है, तेरह सत्ते हो गया यहाँ पर आपका इक्यानवे, या फिर एक का गुणा दस से कर दी, दस एक कम दस, और तेरह गुणा सात से कर दी, तेरह सत्ते इक्यानवे। अब इसके बाद बच्चों देखिए इसके आगे यहाँ पर हम हल करेंगे, बराबर किस तरफ नौ एक्स से गुणे में पक्षांतर करेंगे बटे में जाएगा, एक्स का हो गया यहाँ पर आपका एक्स बराबर इक्यानवे में से दस गए तो यहाँ पर बचेगा आपका इक्यासी बटा बराबर किस तरफ नौ गुणे में इस तरफ आएगा तो नौ हो जाएगा यहाँ पर आपको बटे में, तेरह का तेरह गुणा नौ आ गया यहाँ पर आपका बटे में, काट दो, नौ एक कम नौ और नौ ही नौ हो गया आपका इक्यासी, तो एक्स बराबर जाएगा आपका नौ बटा तेरह, एक्स बराबर आ गया नौ बटे तेरह, ये आ गया आपका एक्स का मान नौ बटे तेरह ना, तो ये हो गया आंसर, एक्स का मान आ गया नौ बटे तेरह और वाई, वाई का मान कितना था माइनस पाँच बटे तेरह, वाई बराबर माइनस पाँच बटे तेरह, और यही यहाँ पर आपका क्या है बच्चों, यही यहाँ पर आपका आंसर है नौ बटे तेरह और माइनस पाँच बटे तेरह। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।